Hello friends, welcome to our YouTube channel Asan Raah for You.
नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे साल की आखिरी पूर्णिमा कब है, shubh muhurat और उसकी पूजा विधि के बारे में। इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें।
फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि इसी तरह की लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके।
मान्यताओं के अनुसार पूर्णिमा तिथि बहुत ही खास होती है। इस पावन तिथि पर भगवान श्री हरि श्री कृष्ण, महादेव और चंद्रमा की पूजा करने की मान्यता है। शास्त्रों में मार्गशीर्ष का महीना दान, धर्म और भक्ति का महीना माना जाता है। प्रत्येक माह में एक पूर्णिमा तिथि आती है। मार्गशीर्ष महीने में जो पूर्णिमा आती है उसे मार्गशीर्ष पूर्णिमा कहा जाता है। इस दिन भगवान सत्यनारायण की कथा, पूजा, स्नान और दान धर्म के कार्य करने से शुभ फल की प्राप्ति होती है। कहा जाता है कि पूर्णिमा के दिन चंद्रमा अपने पूर्ण अस्तित्व में होता है। यह इस साल की आखिरी पूर्णिमा है। बहुत सी जगहों पर इसे पूर्णमासी भी कहते हैं। 2020 की इस आखिरी पूर्णिमा पर सूर्यदेव और चंद्रदेव अपने समसप्तक अवस्था में होते हैं। ज्योतिष अनुसार पूर्णिमा के दिन सूर्य और चंद्रमा एक दूसरे के ठीक आमने सामने होते हैं और इस तिथि पर चंद्रमा का प्रभाव मनुष्य पर सबसे ज्यादा पड़ता है। इसलिए आज के दिन व्यक्ति को शांति व सुख समृद्धि के लिए उपाय करने चाहिए। पूर्णिमा व्रत तिथि और shubh muhurat 2020 मार्गशीर्ष माह की अंतिम पूर्णिमा 30 दिसंबर बुधवार के शुभ दिन पर होगी। मार्गशीर्ष माह की पूर्णिमा का व्रत 29 दिसंबर मंगलवार को रखा जाएगा और मार्गशीर्ष मास स्नान दान की पूर्णिमा 30 दिसंबर बुधवार के दिन मनाई जाएगी। पूर्णिमा तिथि आरंभ होगी 29 दिसंबर मंगलवार सुबह सात बजकर चौवन मिनट पर। पूर्णिमा तिथि समाप्त होगी 30 दिसंबर सुबह आठ बजकर सत्तावन मिनट पर। आइए बात करते हैं इसकी पूजा विधि के बारे में। पूर्णिमा की रात चंद्र किरणों का शरीर पर पड़ना बहुत ही शुभ माना जाता है। इस दिन प्रातःकाल स्नान आदि के बाद अपने आराध्य देव व विष्णु जी का स्मरण कर व्रत का संकल्प लें। पूजा स्थल को अच्छी तरह से स्वच्छ कर सभी पूजन सामग्री एकत्रित कर लें। अब पूजा स्थल पर भगवान श्री हरि विष्णु की प्रतिमा को गंगा जल से स्नान कराकर एक साफ चौकी पर स्थापित कर ओम नमो नारायण मंत्र के साथ श्री हरि का आह्वान करें। प्रतिमा को अक्षत, पुष्प, दीप, नैवेद्य अर्पित करें। इसके बाद पूजा स्थल पर वेदी बनाकर हवन करें। हवन सामग्री के बाद भगवान विष्णु का ध्यान कर व्रत कथा व आरती कर ले। पूर्णिमा तिथि का महत्व। इस दिन अमृत और अमरता का कारक चंद्रमा अपने पूर्ण आकार और मजबूत स्थिति में होता है। किसी भी माह के शुक्ल पक्ष की आखिरी तिथि ही पूर्णिमा तिथि होती है। इस दिन सूर्य और चंद्रमा समसप्तक अवस्था में होते हैं। शास्त्रों के अनुसार चंद्रमा मन का कारक है, इसलिए इस दिन पर पवित्र नदी, सरोवर, कुंड आदि में स्नान करने से भगवान विष्णु की विशेष कृपा प्राप्त होती है। पूर्णिमा पर किए गए दान का फल कई गुना अधिक होता है।